क्यों अभीरा ने तोड़ी अपनी ही नंद की शादी क्यों अभीरा बनी घर की विभीशन आप देखेंगे अपकमिंग एपिसोड में अभीरा को अपनी नंद चारू का रिष्टा तोड़ते हुए मगर क्यों ये देखने के लिए वीडियो के एंड तक सरूर बने रहें ये रिष्टा क्या कहलाते कि अपकमिंग एपिसोड में चवर्दस ड्रामा देखने को मिलेगा क्योंकि दादी सा कर्वा चौत के लिए अभीरा को सर की भेट करेगी वही उससे पहले अभीरा की वज़े से चारू की शादी तूच जाएगी और सभी लोग उसे फिर से दोशी बना देंगे हाले के अपिसोड में आपने देखा कि पौतार परिवार किस तरह अभीरा के खिलाफ है और हर छोटी छोटी बात के लिए उसे दोशी ठेहराते हैं वही आप अभीरा की एक गलती की वज़े से अर्मान की बहन की शादी तूच जाती है और करवा चोट से पहले एक बाद फिर बहुत बड़ा ड्रामा देखने को मिलने वाला है वही अपकमिंग एपिसोट में आप देखेंगे हाई वोल्टेज ट्रामा आप देखेंगे कि अभीरा मा बनने वाली है और वो ये खुश कबरी सब को देने भी वाली है वही अपकमिंग ट्राक में आप देखने वाले हैं कि काजल चारू की शादी करने का फैसला करती है और उसे शादी के लिए मजबूर भे करती है आप देखेंगे कि आगे आने वाले एपिसोड में घर में होते हुए चबरदस्त बावाल को आप देखेंगे कि दूले का परिवाद चारू को देखने आएगा और काजल चारू प्रिश से अभीरा अर्मान को दूर रखने के लिए कहेगी वहीं अर्मान अपनी पत्नी अभीरा को बलाएगा अर्मान अभीरा चारू और दूले को अलग बात करने के लिए ले जाएंगे जहाँ चारू बोलेगी कि उसे शादी के पार जॉप करने है और लड़का पहले तो सोचेगा फिर हां कहतेगा और इस तरह रिष्टा फिक्स हो चाएगा अभीरा अर्मान चारू को एक बात फिर से सोचने के लिए कहेंगे मगर चारू शादी करने का फैसला ले लेगी मगर कहानी में तभी आएगा जबदस ट्रिस्ट क्योंकि दूले वाले उस टाइम तो जॉब के लिए हां कर दिंगे मगर शादी के बाद वो चारू को जॉब क्या घर से बाहर भी नहीं निकलने दिंगे जैसे चारू के साथ होगा बहुत बड़ा स्कैप क्योंकि लड़के वालों का मकसद है सिर्फ पॉद्दार परिवार में एंट्री करना उनका नाम और फेम यूस करना उनका पैसा हडपना वो भी चारू को परिशान करके ब्लाक मेल करके लड़के वाले आये हैं पॉद्दार में भुचाल लाने अपकमिंग एपिसोट में आपको देखने को मिलेगा कि ये बात जैसे दैसे हमारी चासूस अभीरा को पता चल जाएगी और वो ये रिष्टा तुडवा देगी रिष्टा तूट जाने के बाद चारू जो अभी है अभीरा की दोस्त वो बन जाएगी उसकी दुश्मन वो जोईन कर लेगी अभीरा की दुश्मनों की क्या है वह है अपकमिंग ट्राक में आप देखेंगे कि अर्मान अभीरा से उखड़ा पड़ा है क्योंकि उसे लग रहा है कि अभीरा उससे कुछ चुपा रही है ऐसे में अभीरा फैसला करेगी कि करवा चौत वाले दिन अर्मान को प्रिग्नेंसी की बात बताने का मगर यहां भी होगा एक ट्विस्ट ट्विस्ट ये कि ये बात अर्मान के जगा पतक चल जाएगी दादी सा को अब आपको क्या लगता है प्रिगनेंसी के बाद जानकर दादी सा क्या करेगी हमें कमेंट करके सरूर पता है इसे तरह के और बेसे दिल अपडेट जानने के लिए फॉलो और सब्सक्राइब करें इंस्टा फीड को साथी प्रेस करें हमारा बैल आइकट और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो करना ना भूले